हेलो दोस्तों, आप सभी का mannuacademy में स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के बीच compoundinterest लेके आया हूं, जिसमें कि हम डिस्कस करेंगे कि compoundinterest क्या होता है और compoundinterest कहां-कहां यूज होता है और हमारे compoundinterest से हमारे जीवन में क्या-क्या फायदा हो सकते हैं, वो सारे बातों को हम देखेंगे। तो मैं आपसे बता दूं टॉपिक पे जाने से पहले कि जो compoundinterest है मेनली इसका यूज बैंक्स में यूज किए जाते हैं। जब भी आप बैंक में कुछ मनी डिपॉजिट करते हैं, यानी अगर आप मनी यानी एफडी कराते हैं तो एफडी पे आपको बैंक क्या करता है, कंपाउंडेड करके आपको पैसों को देता है। यानी आप अगर दस रुपए जमा कराते हैं तो उस पर compoundinterest लगा के बहुत सारे पैसे बना देता है। तो आइए हम इसी सब चीजों को समझेंगे कि आखिर वो बैंक कैसे हमें पैसे देते हैं और कैसे हमें, मान लीजिए थाउजेंड रुपए जमा कराया तो उसका टू थाउजेंड बन जाता है। तो वो सारे हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो बिना कोई समय वेस्ट किए पहुंचते हैं अपने टॉपिक पे। Let's move on topic. तो हाँ जी दोस्तों, अब हम अपने टॉपिक पे आ चुके हैं जिसमें कि हमें डिस्कस करना है compoundinterest. तो आइए हम देखते हैं compoundinterest कैसे निकालते हैं। तो आपने ये चीज तो देख ही लिया कि जो compoundinterest है उसका यूज कहाँ होता है, बैंक्स में होता है, जब भी हम लोन लेते हैं या एफडी कराते हैं या आरडी कराते हैं। अब आपको एफडी और आरडी के बारे में तो आप जानते ही हैं कि यानी आपने कुछ पैसे है आपके पास, आप उसको क्या कर दिया, बैंक में फिक्स डिपॉजिट करा दिया कुछ सालों के लिए। तो आपको क्या करता है बैंक, जितना पैसा देते हैं उसका थोड़े बहुत इंक्रीज करके उस टाइम पीरियड पे आपको पे करता है। यानी जितने टाइम पीरियड के लिए आप क्या करते हैं उसको एफडी कराते हैं आप अपने पैसे को, उस टाइम पीरियड के बाद आपको कुछ मनी एक्स्ट्रा करके आपको देता है। तो वो जो मनी आपको एक्स्ट्रा मिलता है वो कंपाउंडेड इंटरेस्ट मिलता है आपके पैसे का। तो आइए उसी हम compoundinterest को निकालने सीखेंगे कि आखिर कैसे निकालते हैं compoundinterest. तो उसके लिए बेसिक से फॉर्मूलेज हैं। पहले तो compoundinterest जो होता है वो होता है अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। आपके पास जितना प्रिंसिपल है, और पहले क्या कर लीजिए, आप अमाउंट निकाल लीजिए, उसमें से प्रिंसिपल को माइनस कर लीजिएगा। तो ये अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर लीजिए, वहां से क्या आ जाएगा आपके पास, बहुत ही आसानी से compoundinterest आ जाएगा। तो compoundinterest निकालने से पहले हमें अमाउंट्स निकालने पड़ते हैं। तो अमाउंट्स मान लीजिए, अमाउंट के लिए हमारे पास सिंपल और साधारण सा फॉर्मूला है, A equals to P into one plus R upon hundred into whole to the power N. जो एन होता है वो हमारा क्या होता है, टाइम होता है, टाइम पीरियड जो एन होता है। तो हम इसको, इस फॉर्मूला को यूज करने से पहले हम देख लेते हैं, एक एग्जांपल के माध्यम से समझ लेते हैं कि आखिर इसको कैसे यूज करते हैं इस फॉर्मूला को। तो मान लीजिए आपने क्या किया, बैंक से आपने दस हजार रुपए का लोन लिया और उसके बाद 10 परसेंट के इंटरेस्ट पे एनुअली चार्ज पे दो साल के लिए क्या किया, आपने लोन लिया, आपने दस हजार लोन लिया दस परसेंट के इंटरेस्ट पे, ठीक है, और दो साल के लिए लिया, जो कि एनुअली क्या हो रहा है, कंपाउंडेड हो रहा है। तो कोई भी आपको लोन देता है तो वो आपको एनुअली कंपाउंडेड करके ही देता है, ऐसे नहीं देता। तो उस जगह पे हमें compoundinterest निकालने के लिए सिंपल और साधारण सा फॉर्मूला है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल कर लीजिए, वहां से क्या आ जाएगा आपके पास, compoundinterest आ जाएगा। तो compoundinterest निकालने के लिए हमें सबसे पहले अमाउंट को निकालना पड़ेगा। तो अमाउंट आज ही हम निकालते हैं, ए इक्वल्स टू जो फॉर्मूला होता है वो प्रिंसिपल, यानी ये टेन थाउजेंड है आपके पास, टेन थाउजेंड को मल्टीप्लाई कर दीजिए one plus rate of interest कितना है, ten percent upon hundred whole to the power है टू, यानी इसको आप कर दीजिएगा, यहाँ से थोड़ा सॉर्ट आउट कर लीजिए। ये देखिए ये टेन से टेन एक जीरो चला जाएगा, यानी टेन आ जाएगा, यानी हंड्रेड को काटिएगा टेन से तो टेन आ जाएगा। और इसको थोड़ा सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो आपके पास आ जाएगा ये ten thousand into ten thousand into one plus one plus one upon ten आ जाएगा, होल टू द पावर टू। और इसको थोड़ा हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगा वो आएगा टेन थाउजेंड इंटू, यहाँ से एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लीजिएगा तो आपके पास आ जाएगा पूरा सॉल्व करके इलेवन अपॉन टेन का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे बहुत ही आसानी से। अब इसको थोड़ा और सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे सॉल्व कीजिएगा तो यह ten thousand into eleven upon ten into eleven upon ten. अब ये टेन से ये दो जीरो से दो जीरो यहाँ कट जाएगा, वो आपके पास जो वैल्यू आएगा, जो अमाउंट आएगा वो आपके पास आ जाएगा। इलेवन को इलेवन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो वो आ जाएगा one hundred twenty one two zero लगा दिए, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, पूरा अमाउंट आ जाएगा। ये अमाउंट आ गया आपके पास ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड रुपए क्या आ गया आपके पास अमाउंट आ गया। तो अमाउंट आ गया। अब आप क्या करोगे, यहाँ से ये जो अमाउंट है ये आपको दो साल के बाद बैंक को पे करना पड़ेगा, जबकि आपने कितना दस हजार का लोन लिया था दस परसेंट के compounded interest पे, तो उसको बैंक को पे करना पड़ेगा आपको बारह हजार एक सौ रुपए। तो यहाँ पे आपने कितना एक्स्ट्रा पैसा दिया उस चीज को निकालने के लिए वो आता है हमारे पास compoundinterest सी आई। यानी जब हम सी आई निकालेंगे तो क्या करेंगे, अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, बहुत ही आसानी से हमारे पास compoundinterest आ जाएगा। तो हम देखते हैं यहाँ पे सी आई इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, प्रिंस अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, यानी कि जो हमारे पास अमाउंट आया है कितना, बारह हजार एक सौ रुपए में से माइनस कर लेते हैं हम टेन थाउजेंड, तो ये बहुत ही आसानी से आपके पास जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा दो हजार एक सौ रुपए आपके पास क्या आ जाएगा, ये compoundinterest जो आपने इंटरेस्ट पे करना है वो आ जाएगा सी आई जो आ जाएगा हमारे पास दो हजार एक सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा बैंक को। तो ये हमें compoundinterest बताता है कि compoundinterest अगर आपको निकालने आ गया तो आपको पता लग जाएगा, कहीं से आप लोन ले रहे हो या एफडी कर रहे हो तो एफडी पे आप कितना परसेंट बैंक आपको इंटरेस्ट दे रहा है और कितना ईयर के लिए कर रहे हो, तो वहां पे बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, ये compoundinterest का फॉर्मूला यूज करके हम अपने इंटरेस्ट को कैलकुलेट कर सकते हैं और हम अपने जितना भी हम लोन ले रखे हैं उनका भी इंटरेस्ट कैलकुलेट करके आप बहुत ही आसानी से आप समझ सकते हैं और अपने जीवन में लाभ उठा सकते हैं compoundinterest का। तो compoundinterest का एक डायरेक्ट भी फॉर्मूला है, या तो पहले आप अमाउंट निकाल लीजिए उसमें से प्रिंसिपल माइनस कर लीजिए, नहीं तो एक डायरेक्ट फॉर्मूला ये है C I equals to principal into one plus R upon hundred whole to the power N minus one करके इस फॉर्मूला को भी अप्लाई करके आप बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं, compoundinterest को निकाल सकते हैं। आई होप, मैं आशा करता हूँ आपको ये चीजें समझ आया होगा। ये था हमारे पास, अगर आपके जो अमाउंट लिए हैं वो एनुअली कंपाउंडेड होता है। जो हमारे पास नेक्स्ट है वो है हमारे पास कंपाउंडेड इन हाफ ईयरली। अगर आपने कहीं से कुछ लोन लिया और वो लोन क्या था, हाफ ईयरली में कंपाउंडेड हो रहा है, तो वहां पे आपको compoundinterest निकालने के लिए सिंपल और साधारण सा ही फॉर्मूला है। पहले अमाउंट निकालिए और उसमें से प्रिंसिपल माइनस कर लीजिए। तो अमाउंट निकालने का बस यहाँ पे थोड़ा चेंजेस आता है। अमाउंट के लिए यहाँ पे क्या है कि one plus R upon two hundred whole to the power two N आ जाता है। ठीक है, ये अमाउंट निकालने का फॉर्मूला थोड़ा चेंज हो जाता है। पहले क्या यहाँ हंड्रेड होता था अगर वो ईयरलियर था तो, अगर हाफ ईयरलियर होगा तो ये whole to the power two N और डिवाइडेड बाई टू हंड्रेड होता है। तो इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल का हेल्प लेते हैं, जिसमें कि मान लीजिए आपने क्या किया, थाउजेंड रुपए किसी बैंक से लोन लिया और वो भी ट्वेंटी परसेंट के इंटरेस्ट पे। वो कितने दिन के लिए लिया, थ्री अपॉन टू ईयर्स के लिए लिया आपने इंटरेस्ट। तो वहां पे आपने compoundinterest कैलकुलेट करना होगा, तो उसके लिए आपने सिंपल और साधारण सा ये फॉर्मूला यूज करना है। ये है जो अमाउंट इक्वल टू है हमारे पास one plus R upon two hundred whole to the power two N. तो हम देखते हैं यहाँ पे अमाउंट कैलकुलेट करके प्रिंसिपल हमारे पास जो है वो है थाउजेंड रुपए और plus one plus R upon कितना है ट्वेंटी परसेंट अपॉन टू हंड्रेड कर लीजिए, whole to the power two into three upon two. अब इसको सॉर्ट आउट कर लीजिए, देखिए टू से टू कट जाएगा, यहाँ देखिए ट्वेंटी से ये चला जाएगा टेन टाइम में, और इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे तो ये हमारे पास जो है थाउजेंड इंटू ये आ जाएगा one plus one upon ten whole to the power three. अब यहाँ से थोड़ा सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थाउजेंड इंटू, यहाँ एलसीएम ले लीजिएगा, एलसीएम लेके सॉर्ट आउट कीजिए तो ये आ जाएगा eleven upon ten whole to the power three. अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो वो आएगा हमारे पास थाउजेंड इंटू, अगर थ्री पावर हो गया तो थ्री बार इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, eleven upon ten into eleven upon ten. So now you get here, ये देखिए थ्री जीरो से थ्री जीरो यहाँ चला जाएगा, तो हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे eleven into eleven into eleven, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा one three थ्री वन, यानी कि one thousand three hundred thirty three. और हमारे पास यहाँ बहुत ही आसानी से क्या अमाउंट आ गया, अमाउंट आ गया तो हम यहाँ से बहुत ही इजी वे में क्या निकाल सकते हैं, compoundinterest निकालते हैं, निकाल सकते हैं सी आई, यानी कंपाउंड अमाउंट में से आप प्रिंसिपल को माइनस कर लीजिए। ये आगे देखिए हमारे पास अमाउंट ये, और इसमें से माइनस कर लीजिए आप बहुत ही आसानी से। हमारे पास जो प्रिंसिपल था वो थाउजेंड रुपए था, थाउजेंड माइनस कर लीजिए, जो आएगा आपके पास थ्री हंड्रेड थर्टी वन, यानी ये आया आपके पास क्या, compoundinterest, यानी कि जो आपको compoundinterest देना पड़ेगा वो कितना, थ्री हंड्रेड थर्टी वन रुपए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा उस बैंक को। आई होप आपको ये चीजें समझ आया होगा। अगर आप हाफ ईयरली पे लेते हैं कोई लोन या फिर कोई पैसा या किसी को देते हैं तो वो आपको इतना एक्स्ट्रा पैसा पे करेगा। सो, अब देखते हैं अगर आप लोन क्वार्टरली लेते हैं, इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्वार्टरली है। अगर आप कहीं बैंक से लोन क्वार्टरली ले रहे हैं तो उस केस में हम compoundinterest कैसे निकालेंगे उसको देखते हैं। तो मान लीजिए आपने क्वार्टरली कहीं से क्या किया, आपने लोन ले लिया, तो क्वार्टरली के लिए जब हम अमाउंट निकालना होता है तो उसके लिए यहाँ पे सिंपल और साधारण सा जो फॉर्मूला होता है अमाउंट के लिए, P into one plus R upon four hundred whole to the power four N. तो इस फॉर्मूला को यूज करके हम बहुत ही आसानी से अमाउंट निकाल सकते हैं। जब अमाउंट आ जाएगा तो बहुत ही आसानी से क्या आ जाएगा आपके पास, compoundinterest आ जाएगा। तो हम देखते हैं यहाँ पे अमाउंट निकालने के। तो मान लीजिए आपने क्या किया, बैंक से लोन लिया जो कि क्या था हमारे पास क्वार्टरली कंपाउंडेड हो रहा था। तो वहां पे आपने टू थाउजेंड का बैंक से लोन लिया और जो कि था forty percent rate of interest के दर पे, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था फोर्टी परसेंट, और वो था थ्री अपॉन फोर ईयर्स के लिए था, जो कि कंपाउंडेड हो रहा था क्वार्टरली। तो उस केस में अमाउंट निकालने के लिए आपने सीधा और सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है, जो कि है ये देखिए, जो अमाउंट निकालने का जो फॉर्मूला है वो है one plus R upon four hundred whole to the power four N. तो यहां से हम अमाउंट निकाल लेंगे। तो देखिए हमारे पास प्रिंसिपल कितना है टू थाउजेंड, और हमने क्या करना है यहाँ पे ये मल्टीप्लाई कर देना है one plus R upon hundred. R कितना है हमारे पास forty percent upon four hundred whole to the power कितना हो जाएगा फोर इंटू थ्री अपॉन फोर। तो ये देखिए फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, यहाँ देखिए फोर्टी से फोर्टी चला जाएगा यानी टेन टाइम से, और जो हमारे पास जो वैल्यू आएगा वो आएगा two thousand into one plus one upon ten whole to the power three. अब यहाँ पे थ्री आया तो ये हमारे पास जो वैल्यू आएगा वो आएगा टू थाउजेंड इंटू, अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपके पास जो वैल्यू आएगा इलेवन अपॉन टेन, यानी कि होल टू द पावर थ्री। अब इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, तो सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा two thousand into eleven upon ten into eleven upon ten into eleven upon ten. So देखिए ये थ्री जीरो से थ्री जीरो ये उड़ गया, और बचा क्या हमारे पास, ये बच गया टू इंटू, अब ये इलेवन को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कीजिएगा तो वो आपके पास इलेवन इंटू इलेवन कीजिएगा तो वो आ जाएगा वन थ्री थ्री वन आ जाएगा, और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वो आ जाएगा टू सिक्स सिक्स टू, यानी कि two thousand six hundred sixty two rupees आ जाएगा। तो हमारे पास जो अमाउंट है वो आ गया two thousand six hundred sixty two. तो यहाँ पे हमें अगर compoundinterest निकालना है तो उसके लिए हमने क्या करना है, अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर लेना है। अमाउंट है वो जो आया है हमारे पास two thousand six hundred sixty two में से माइनस कर लीजिए वन थाउजेंड रुपये, टू थाउजेंड रुपीज माइनस कीजिएगा तो आपके पास जो वैल्यू आएगा वो आएगा सिक्स हंड्रेड सिक्सटी टू, यानी कि जो आपको एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना पड़ेगा बैंक को या किसी से भी लोन लिए हैं उसको सिक्स हंड्रेड सिक्सटी टू रुपए पे करना पड़ेगा विद इन आपने थ्री अपॉन फोर ईयर के लिए लिया है तो। तो यहाँ पे आप बड़े ही आसानी से क्वार्टरली को समझ सकते हैं। अगर आपने कहीं से लोन लिया है वो कि क्वार्टरली कंपाउंडेड हो रहा था तो क्वार्टरली के लिए आप अमाउंट निकालने के लिए सिंपल और साधारण सा फॉर्मूला यूज कीजिए जो कि है हमारे पास P into one plus R upon four hundred whole to the power four N. मैं आशा करता हूं कि आपको ये चीज समझ आया होगा। अब हम देखते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक है। नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारे पास कुछ इस प्रकार है। मान लीजिए आपने कहीं बैंक से लोन लिया, लोन लेने पे क्या हो रहा है कि वो हर साल उसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो उस केस में अगर आपने compoundinterest निकालना है तो उसके लिए अमाउंट निकालने का सिंपल और साधारण सा फॉर्मूला है, ये हमारे पास ये दिख रहा है आपके पास, amount equal to principal into one plus R one upon hundred into one plus R two upon hundred into one plus R three upon hundred. इस फॉर्मूला को यूज करके आप बड़े ही आसानी से अमाउंट निकाल सकते हैं। हाँ जी, तो जब अमाउंट निकाल लिया तो आपको compoundinterest निकालने में बिल्कुल ही देरी नहीं होगा। तो इस चीज को समझने के लिए एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए आपने क्या किया, किसी बैंक से हजार रुपए का उधार लिया या किसी अपने दोस्त से हजार रुपए का उधार लिया, यानी उससे लोन लिया, और वो था दोस्त आपका कह रहा है कि दस परसेंट के इंटरेस्ट पे मैं आपको दूंगा एक स-, एक साल में, एक साल के लिए दस परसेंट पर, अगर दूसरा साल रखोगे तो उसका मैं बीस परसेंट लूंगा। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है कि एक साल के लिए दस परसेंट, दूसरे साल के दो साल रखोगे तो उसका बीस परसेंट लगेगा। तो यानी कि देखिए ये क्या हो रहा है, हर साल में रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। यानी पहले साल में रखोगे तो उसको दस परसेंट, दूसरे साल के लिए ट्वेंटी परसेंट हो जा रहा है। तो उस केस में अमाउंट निकालने के लिए हम सीधा और सिंपल सा फॉर्मूला यूज करेंगे। ये ऊपर हमें दे दिया हुआ है P A equals to P into one plus R one upon hundred into one plus R two upon hundred into one upon, यानी कि दो है तो हमारे पास दो ही यूज करेंगे। अगर यहाँ पे सो ऑन अप टू इन्फिनिटी तक चला जाता है, एन नंबर जितना आपके ईयर्स तक लोगे वो चला जाता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे देखते हैं प्रिंसिपल कितना है हमारे पास थाउजेंड रुपए, और इसको मल्टीप्लाई कर देना है वन प्लस आर अपॉन हंड्रेड, यानी आर वन, आर वन कितना टेन है अपॉन हंड्रेड हो जाएगा हमारे पास, और दूसरा कितना है one plus R two upon hundred, यानी कि are to में कितना ट्वेंटी परसेंट हो जा रहा था, ट्वेंटी परसेंट के लिए आपने क्या करो अपॉन हंड्रेड, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड, ये हो गया हमारे दो साल का। अब बस इसको सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से आपको क्या आ जाएगा बहुत ही आसानी से आपको compoundinterest निकल जाएगा। यानी अमाउंट पहले निकाल लेते हैं, यानी इसको सॉल्व कर देखिए टेन आ जाएगा, हंड्रेड में से टेन जाए टेन, हंड्रेड टेन, टेन, टेन जाए हंड्रेड, एंड ट्वेंटी से ले जाएगा तो ये फाइव से चला जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे क्या बच गया, one upon one plus one upon ten into one plus one upon five, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे अमाउंट को तो ये आ जाएगा हमारे पास थाउजेंड इंटू, ये देखिए एलसीएम लीजिएगा, एलसीएम में सॉल्व कीजिए तो ये इलेवन अपॉन टेन आ जाएगा, इंटू ये कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपके पास एलसीएम लेके सॉल्व कीजिएगा तो सिक्स अपॉन फाइव आ जाएगा। ये देखिए टेन से टेन चला जाएगा, ये थाउजेंड चला जाएगा, यानी ये आ जाएगा हंड्रेड, और ये हंड्रेड को फाइव से लेके चला जाइए तो ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी, ट्वेंटी आ गया। अब यहाँ पे बहुत ही आसानी से क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी ट्वेंटी इंटू, अब देखिए इलेवन को सिक्स से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा सिक्सटी सिक्स, और सिक्सटी सिक्स को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा वन थ्री टू जीरो, यानी one thousand three hundred twenty rupees आ जाएगा जो अमाउंट। अब आपके पास अमाउंट आ गया तो यहाँ से आप बहुत ही आसानी से क्या कर लीजिए, compoundinterest को फाइंड आउट कर लीजिए। compoundinterest क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। तो यहाँ से क्या करेंगे हम, अमाउंट हमारे पास आ गया, अ, वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी और हम इसमें से माइनस कर लेते हैं थाउजेंड रुपए। जो हमारे पास जो इंटरेस्ट लगना है वो लगना है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपए हमें उसको पे करना पड़ेगा एक्स्ट्रा अपने दोस्त को, ठीक है। अगर वो क्या हो रहा है, फर्स्ट ईयर रख रहे हैं तो टेन परसेंट इंक्रीज हो रहा है, और सेकेंड ईयर में ट्वेंटी ईयर, अगर दो, दो साल रखोगे तो सेकेंड, अ, ट्वेंटी ईयर परसेंट बढ़ जाएगा इंटरेस्ट, ठीक है। तो उस केस में अगर हमें compoundinterest निकालना है जो कि कंपाउंड हो रहा था ईयरली ईयरली एनुअली, तो वहां पे पहले अमाउंट निकालने के लिए इस फॉर्मूला को यूज कीजिए, P into one plus R upon hundred, R one upon hundred into one plus R two upon hundred into one plus R three upon hundred, so on up to one plus R N upon hundred करके आप बहुत ही नंबर्स तक बड़े ही आसानी से निकाल सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको ये चीजें समझ आया होगा। अब इसी के साथ हम अपने लेक्चर को समाप्त करते हैं। अगर आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम या दिक्कत आती है तो आप जरूर ही कमेंट करें, आपके कमेंट को हम जरूर अप्लाई करेंगे। और आपसे एक विनम्रतापूर्वक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर आए हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। इसी के साथ मैं अपने लेक्चर को समाप्त करता हूँ। Thank you for watching my video.